हेलो welcome to all. तो आज हम लोग जो हैं वो आपके यूरी brofenbrenner के सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आपके समाजीकरण के थ्योरीज में से एक थ्योरी है जिसको कि हम लोग इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी या फिर बायो इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी भी बोल देते हैं। उस सिद्धांत के बारे में आज हम जानेंगे और exam की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये आपकी थ्योरी है। इसके अलावा हम लोग जो हैं वो आपकी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि what is socialisation और यूरी brofenbrenner की एक जनरल से इंट्रोडक्शन रहेगी, इकोलॉजिकल मॉडल के बारे में हम लोग जानेंगे और जो आपके लेवल हैं इकोलॉजिकल मॉडल के लेवल हैं उनको हम डिटेल से जानेंगे। साथ ही साथ कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन रहेंगे इस थ्योरी से रिलेटेड, ताकि आप लोगों को एक जनरल सा आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन जो है वो आपके exam में पूछे जाते हैं। बाकी exam की दृष्टि से चाहे वो सी टेट हो या फिर आपका hptet हो या फिर आपका किसी भी अदर स्टेट का टेट हो, तो उस दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है आपकी यूरी brofenbrenner के थ्योरी जो है वो आपकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पहले शुरू करते हैं सोशलाइजेशन से। सभी को पता है कि मनुष्य जो है वो आपका एक सामाजिक प्राणी है। विदाउट जो सोसाइटी है कहीं ना कहीं हम ह्यूमन बीइंग कहीं एग्जिस्ट भी नहीं करते हैं। तो सोशलाइजेशन क्या है? सोशलाइजेशन एक प्रोसेस है जिसके द्वारा जो हम इंडिविजुअल जो भी सोसाइटी के द्वारा हमारे लिए नॉर्म्स जो है वो सेट किए होते हैं, उन नॉर्म्स को हम लोग फॉलो करते हैं, वो है आपकी सोशलाइजेशंस। डेफिनेशंस में भी जैसे मैंने लिखा हुआ है, socialization is the process where an individual learns to adjust in a group और behave in a manner approved by the group और सोसाइटी। तो यही है आपकी सोशलाइजेशन। इसके बाद जो हमारे साइकोलॉजिस्ट है आपकी यूरी brofenbrenner, इनकी हम एक जनरल से इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो यूरी brofenbrenner जो है वो इनका बर्थ जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को हुआ था और वो एक रशियन बॉर्न साइकोलॉजिस्ट है जिन्होंने काम जो है वो एज अ अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट किया है। और इसके साथ साथ ही जो आपके ये यूरी brofenbrenner थे वो आपके जाने जाते हैं आज भी, जो इनका इकोलॉजिकल मॉडल है इसके लिए ये आज भी ज़्यादातर जाने जाते हैं। और इन्होंने ज़्यादातर जो काम किया है वो आपका इकोलॉजिकल सॉरी डेवलपमेंट साइकोलॉजी में इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है। इसके साथ साथ इनकी जो थ्योरी है वो हमें हेल्प करती है इस चीज़ को एनालाइज करने में कि किस तरीके से जो आपका इन्वायरमेंट है वो आपकी ह्यूमन बीइंग के ग्रोथ पे जो है वो इफ़ेक्ट करता है। तो हम देखते हैं यूरी brofenbrenner के जो इकोलॉजिकल मॉडल्स थे वो मॉडल है उसके जो फाइव। तो बात करते हैं हम लोग फाइव सिस्टम की। सबसे पहला आता है आपका microsystem, दूसरा आता है आपका mesosystem, थर्ड वन आता है आपका exosystem, फोर्थ वन आता है आपका macrosystem, फिफ्थ वन आपका आता है chronosystem. Microsystem जब मैं जो आपका immediate family, neighbour and school है वो चीज़ आती है आपकी। mesosystem में जो आपका आता है connection between family, neighbourhood and school आता है। exosystem में जो आपका आता है economic system, education system, government agencies, ये आपकी आती है exosystem में।
microsystem में आपकी आती है social values, cultural value, cultural and जो कल्चरल बिलीफ है वो सब आती है आपके macrosystem में। क्रोनोलॉजिकल सिस्टम में आपका आता है कि change over the time, historical, biological change और या फिर लाइफ का कोई इंसिडेंट जो कहीं ना कहीं बच्चे की ग्रोथ को इफेक्ट कर रहा है वो आता है क्रोनोलॉजिकल सिस्टम में। इसके बाद जो है वो आपका brofenbrenner की थ्योरी है, जिसको कि हम लोग इंडिविजुअल सोशल थ्योरी भी बोल देते हैं। तो इसमें है जो आपके brofenbrenner है, इन्होंने ये चीज़ हमें बताई हुई है कि किस तरीके से एक इन्वायरमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक चाइल्ड की डेवलपमेंट में। इन जैसे मैंने लिखा हुआ है कि this theory state that environmental factor play a major role in a development. जो आपके इन्वायरमेंटल फैक्टर है वो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एक बच्चे की डेवलपमेंट में। तो फाइव इन्वायरमेंटल सिस्टम की इन्होंने बात की थी, जिनको कि इन्होंने इकोलॉजिकल सिस्टम बोला हुआ है। तो इसमें वो ये चीज़ बताते हैं कि किस तरीके से लाइफ के जो आपके पड़ाव रहते हैं उन पड़ाव पे ये जो आपके सिस्टम है वो काम करते हैं और किस तरीके से बच्चे की जो एक डेवलपमेंट है वो इन सिस्टम के नेगेटिव होने से जो है वो इफ़ेक्ट होती है, जिसमें कि इन्होंने microsystem, mesosystem, exosystem और microsystem एंड chronosystem की बात की हुई है कि किस तरीके से अगर इनकी प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाती है तो बच्चे जो हैं वो आपकी बच्चों की प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाती है। सबसे पहले आपका आता है microsystem. microsystem जो है वो आपका smallest and most immediate environment in which child, जिसमें कि बच्चा रहता है वो है आपका microsystem. तो इसमें जो आपके आते हैं वो school, family, day care, community environment जो है एक बच्चे का वो रहता है, जिसमें कि एक बच्चा पैदा होते हुए जो है वो रहता है आपका। तो इसमें भी इन्होंने ये बताया हुआ है कि किस तरीके से इन सब की इंट्रैक्शंस जो है, इन तरीके इनकी अगर प्रॉपर इंट्रैक्शंस नहीं हो पाती है, प्रॉपर तरीके से जो है वो ग्रोथ नहीं हो पाती है, तो ये बच्चे को जो है वो ये चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं और कहीं ना कहीं जो एक बच्चे की ग्रोथ है उस चीज़ से जो है वो इफ़ेक्ट रहती है। अगर बच्चे को नेगेटिव इन्वायरमेंट दिया जाता है इस लेवल पे तो बच्चे का जो एक नेगेटिव एटीट्यूड बनता है, अगर बच्चे को पॉजिटिव दी जाती है तो पॉजिटिव जो है वो आपका एटीट्यूड बनता है। With the encouragement and the better nourishment the child will be able to grow. अगर बेटर जो है वो बच्चे को इनकरेजमेंट मिलती है या नरिशमेंट बेटर मिलती है तो एक बच्चे की ग्रोथ जो है वो प्रॉपर तरीके से हो पाती है। तो ये है आपका microsystem. इसके बाद जो नेक्स्ट है आपका वो आपका mesosystem. mesosystem जो है वो आपका आता है relationship between the micro and ones. जैसे कि लिखा हुआ है मैंने कि linkage between the home and school, की होम और स्कूल के बीच का interactions, peer group and family के बीच का इंट्रैक्शंस और फैमिली और कम्युनिटी के बीच का इंट्रैक्शंस, ये जो है वो आपका आता है mesosystem में। आपको पता है microsystem में जो है वो आपका इमीडिएट इन्वायरमेंट जैसे फैमिली, स्कूल्स वगैरह आते हैं, तो इनके बीच में जो इंट्रैक्शन है वो आता है आपका mesosystem. बेटर एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने एक एग्जांपल भी लिखा है जिसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर आपके जो पेरेंट्स हैं वो आपके बच्चे के चाइल्ड फ्रेंड को, पेयर ग्रुप्स को घर पे इनवाइट करते हैं और आप दोनों के साथ एक टाइम स्पेंड करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ जो है वो एक बच्चे को पॉजिटिव वे से इफ़ेक्ट करती है और बच्चे का जो एक पॉजिटिव ग्रोथ होती है, पॉजिटिव वे से ग्रोथ में जो है वो हेल्प करती है।
और यही मतलब यही चीज़ है आपकी mesosystem में कि जो आपकी इंट्रैक्शन की बात करते हैं हम mesosystem में, जो कि किसके बीच में माइक्रो और उसके फैमिली के बीच में जो इंट्रैक्शन है वो आती है आपकी mesosystem में। थर्ड है आपका exosystem. exosystem जो है वो आपका कहीं ना कहीं इसमें जो है वो बच्चे को इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है पेरेंट्स का work place, neighbourhood, school board and mass media. School board मतलब जैसे जो करिकुलम फॉर्मेशन करते हैं, जो करिकुलम को बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं बच्चा उनके साथ जो है वो डायरेक्टली जो है वो जुड़ा हुआ नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली जो स्कूल करिकुलम है उसका इफ़ेक्ट जो है वो बच्चे के ऊपर, ग्रोथ के ऊपर आ रहा है, वो है आपका exosystem. इसके साथ ही एक और एग्जांपल हो सकता है, जैसे जो आपकी स्कूल कमेटीज़ होती हैं वो डिसीजंस लेती हैं रिलेटेड टू स्कूल, तो बच्चा उनको नहीं, मतलब एक डायरेक्टली वे से बच्चा उनके साथ नहीं जुड़ा है, लेकिन कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वो जो है वो चीज़ें भी बच्चे को जो है वो इफ़ेक्ट कर रही हैं, इनडायरेक्टली उस बच्चे को जो है वो उसके ऊपर उस चीज़ का जो है वो इफ़ेक्ट पड़ रहा है। तो वो ये आता है आपका exosystem, जिसमें बच्चा जो है वो इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट होता है किस चीज़ों से जिनके साथ वो डायरेक्टली नहीं जुड़ा होता है। उसके बाद आता है macrosystem. macrosystem में जो है वो आपकी आती हैं आपका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस क्या है आपका, आपकी कल्चरल क्या है, आपकी बिलीफ्स क्या हैं, ये सब चीज़ें आती हैं आपकी macrosystem में। तो इसका एक एग्जांपल ये भी हो सकता है कि एक बच्चा जैसे कि एक अच्छे सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में पैदा हुआ है तो उसको जो है वो इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती है, लेकिन एक जो बच्चा है जो अच्छे इकोनॉमिक स्टेटस में नहीं पैदा हुआ है वो एक अच्छी मेहनत करके जो है वो एक आ, काम करता है, तो कहीं ना कहीं उन दोनों की जो एक डेवलपमेंट होती है वो इफ़ेक्ट होती है कि जो एक बच्चा है जो अच्छे इन सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में पैदा हो रहा है उसकी अच्छे से डेवलपमेंट होगी, उसकी अच्छे से ग्रोथ होगी, और कहीं ना कहीं जो एक अच्छे सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में नहीं पैदा हो रहा है उसकी जो एक ग्रोथ है वो डेवलपमेंट है वो कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट होगी। तो इस तरीके से वैसे मैंने एक्सप्लेनेशन के लिए एक एग्जांपल भी इसमें लिखा हुआ है, तो ये भी जो है वो आपका microsystem का ही एग्जांपल है जिसमें मैंने ये बताने की कोशिश की हुई है कि किस तरीके से जो है वो microsystem का इन्वायरमेंट रहेगा। थर्ड आपका आता है chronosystem. chronosystem की बात करें तो इसमें जो आपके चेंजेस होते हैं लाइफ में वो उस चीज़ों को हम लोग बताते हैं। जैसे कि अगर फैमिली के फैमिली में कोई चेंज हुआ है, फॉर एग्जांपल कि अगर पेरेंट्स का जो डाइवोर्स हुआ है, कहीं ना कहीं ये इंसिडेंट्स बच्चे के माइंड में रहता है और ये चीज़ जो है वो उसको जो है वो लाइफ में कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करती है। तो अगर लाइफ बचपन में अगर बच्चे का कोई इंसिडेंस रहा है तो जो कहीं ना कहीं उस बच्चे की ग्रोथ को इफ़ेक्ट कर रहा है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली उस बच्चे की ग्रोथ को इफ़ेक्ट कर रहा है, तो वो आता है आपका chronosystem में। जैसे बायोलॉजिकल भी हो सकता है आपका, फिज़िकल मतलब फिज़िकल फिज़िकली अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम, मतलब फिज़िकली किसी बच्चे का जो है वो आपका इशू है तो वो चीज़ भी आती है, बायोलॉजिकल है तो वो चीज़ भी आती है। इसके अलावा जैसे मैंने इंसिडेंट्स बताया वो भी आता है। तो अब कुछ सम प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, जैसे कि who propose the biological system theory, तो इसका आंसर जो है वो डायरेक्टली brofenbrenner रहेगा। जैसे कि आपको पता है brofenbrenner की हम लोग थ्योरी पढ़ रहे हैं। इसके अलावा the what is the outer most system in ecological model, तो जो आपकी आउटर मोस्ट वाली लेयर है हम लोगों ने पढ़ा वो आपकी chronosystem है। थर्ड वन आपका आता है, जो आपका क्वेश्चन है वो आपका रहता है in which the biological system would a parents work place be located. तो जब जहाँ पे हम लोग पेरेंट्स के वर्क प्लेस की बात करते हैं वो है आपका exosystem. Exosystem में जो है हम लोग बात करते हैं पेरेंट्स की वर्क प्लेस की, जिसमें मैंने आपको बताया था कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो जो है वो बच्चे की ग्रोथ को इफ़ेक्ट करता है, तो वो है आपका exosystem. फोर्थ वन है आपका यूरी brofenbrenner जो है वो एक साइकोलॉजिस्ट थे, तो वो आपके अमेरिकन, रशिया अमेरिकन जो है वो आपके साइकोलॉजिस्ट थे। तो यही है आपकी यूरी brofenbrenner की थ्योरी।